दोस्तों यदि आप एक यूट्यूबर है तो आज की वीडियो आपकी आंखें खोल देंगी। जी हां, आपकी आंखें खोल देंगी, क्योंकि आपने YouTube के एल्गोरिदम के बारे में बहुत सुना होगा और एक बात तो जरूर सुनी होगी कि यार अगर वीडियो पे सीटीआर काफी अच्छा आ जाए, इंप्रेशन ज्यादा जाते हैं और इससे वीडियो वायरल होती है। लेकिन आज की वीडियो आपका भ्रम तोड़ देगी। तो वीडियो को कंप्लीट देखेगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा देना यार, फ्री में आपको बहुत ज्यादा नॉलेज मिलती है इस चैनल पर। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. तो भाई यहां पे YouTube के बारे में एक चीज आपने हमेशा सुनी होगी, सीटीआर। अब ये सीटीआर का मतलब समझ लेते हैं पहले। सीटीआर क्लिक थ्रू रेट, यानी कि जो आपका वीडियो है उसका जो थंबनेल है वो अगर मान लीजिए YouTube 100 लोगों को दिखाता है और 15 लोग उस पर क्लिक कर देते हैं, मतलब आपकी वीडियो का जो क्लिक थ्रू रेट है वो है 15%। अब लोग कहते हैं कि भाई 10%, 15%, 20% ऐसे अगर ज्यादा सीटीआर आपकी वीडियो पे आता है तो इंप्रेशन भी ज्यादा लोगों तक भेजता है YouTube, और उसके बाद अगर ऑडियंस रिटेंशन, वॉच टाइम अच्छा है तो वीडियो वायरल हो जाता है। बट ये पूरी तरह सच नहीं है, मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा विद प्रूफ। देखिए यहाँ पे दो कंडीशन है। अगर मान लीजिए आपने आज वीडियो अपलोड किया, उस पर काफी अच्छा सीटीआर आया, मान लीजिए लेट से 16% का सीटीआर आ रहा है, तो आपका इंप्रेशन थोड़ा ज्यादा लोगों तक भेज देगा YouTube। अगर उस पर ऑडियंस रिटेंशन अच्छा आ रहा है, वॉच टाइम मिल रहा है आपको, तो वो वीडियो पर ज्यादा व्यूज आ सकता है। लेकिन मान लीजिए आपने कंटेंट बनाया जो एक सर्चिंग कंटेंट है, यानी उस कंटेंट का कोई ट्रेंड नहीं है, लोगों को उसमें अचानक से कोई दिलचस्पी नहीं है, अभी उसका कोई ट्रेंड नहीं चल रहा, लेकिन वो एक सर्चिंग कंटेंट है, लोग उस तरह के कंटेंट को सर्च करते हैं। जैसे कोई एजुकेशनल कंटेंट हो सकता है, किसी गैजेट का रिव्यू हो सकता है, कोई ट्रैवल आइटनरी हो सकती है, कोई ट्रैवल गाइड हो सकता है, कोई रेसिपी हो सकती है, इस तरह का कंटेंट हो सकता है। जैसे मैं YouTube के टिप्स बनाता हूं, ये भी एक तरह के सर्चिंग कंटेंट है, लोग अपनी जब उनको प्रॉब्लम होती है तो सर्च करके ऐसा कंटेंट देखते हैं। तो जो एवरग्रीन वीडियो होती है ना, वो आपके चैनल पे सबसे ज्यादा आपको कमा के देती है। ऐसे कंटेंट की अगर बात करें तो यहां पे क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपका सीटीआर स्टार्टिंग में डाउन है, बिल्कुल डाउन है, लोग उस वीडियो पे क्लिक ही नहीं कर रहे हैं और आपके इंप्रेशन भी कम जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये वीडियो भी डाउन हो जाएगी और भविष्य में ये कभी वायरल नहीं होगी। चलिए मैं कंप्यूटर स्क्रीन पर लेके चलता हूं और आपको प्रैक्टिकली विद प्रूफ आपको सब कुछ दिखा देता हूं।
तो दोस्तों यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मेरा एक वीडियो है how to factory reset a laptop. अब ये जो वीडियो है ये मेरे चैनल पर ऐसा वीडियो है कि मेरी ऑडियंस से रिलेट नहीं करता, क्योंकि मेरी ऑडियंस ज़्यादातर यूट्यूब टिप्स देखती है। लेकिन ये वाला वीडियो मैंने एक बार बनाया और आज इस वीडियो पर 14.3 लाख व्यूज है, यानी 1.4 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज है। अब यहां पे आप देखेंगे कि भाई Impression Click Through Rate तो बहुत बढ़िया है 14%, बट यहां पे इंप्रेशन भी काफी बढ़िया है पिचासी लाख के आसपास। लेकिन मैं अब आपको एक चीज दिखाता हूं, यहां पे देखिए ये है Impression Click Through Rate. यहां पे आप देख सकते हैं जब से मैंने वीडियो बनाया है तब से अब तक का पूरा ग्राफ। अब यहां पे आप देखेंगे तो यहां पे जब मैंने वीडियो डाला तो शुरुआत के देखिए 48 घंटे में ये Impression Click Through Rate बिल्कुल कम था और आज ये यहां पर है। चलिए मैं आपको एक बार चेक करा के दिखाता हूं। देखिए यहां पे जो मेरा Impression Click Through Rate था वो था मात्र 1.2% जिस जब मैंने वीडियो डाला था, और उसके बाद सेकंड डे 1.8% हुआ, ठीक है। अब लेकिन अगर बात करें तो यहाँ पे जो मेरा क्लिक थ्रू रेट है वो यहाँ पे देखिए 16.8% जा रहा है। और अगर एवरेज की बात करें, अगर सारा का सारा अगर पूरा जो ग्राफ है इसकी एवरेज की बात करो तो यहाँ पे पता है 14.1% Impression Click Through Rate है। पता है क्यों? क्योंकि ये वीडियो पूरा सर्च में जा रहा है, इस वीडियो पे काफी अच्छा एसईओ मैंने किया है। तो जब वीडियो सर्च में जाता है, क्योंकि ये वीडियो कैसा है कि लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि भाई कैसे हम लैपटॉप को रीसेट करें, तो ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है। अब किसी की प्रॉब्लम होगी तो वो आके सर्च करता है, और सर्च करता है तो भैया स्टार्टिंग में अगर आपके शुरुआत के मान लो एक वीक में इंप्रेशन कम भी है तो बाद में बहुत तगड़े इंक्रीज हो जाते हैं। सेम इंप्रेशन की बात कर लूँ तो यहाँ पे देखिए इंप्रेशन, यहाँ पे देखिए बहुत कम इंप्रेशन है, और यहाँ पे बढ़ते बढ़ते देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पे इंप्रेशन बढ़ गए हैं, बहुत भयंकर इंप्रेशन बढ़ गए। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर ट्रैफिक सोर्स की बात करें तो यहाँ पे जो मेरा ट्रैफिक सोर्स है वो 89% YouTube सर्च से आया है। तो अब आपको शायद क्लियर हो गया होगा कि अगर कोई वीडियो आप सर्चेबल कंटेंट पे बना रहे हो, स्टार्टिंग के कुछ टाइम अगर उस पर क्लिक थ्रू रेट कम है, इंप्रेशन कम है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। अगर आपका क्वांटि-, ये जो कंटेंट है वो क्वालिटी कंटेंट होगा तो आगे जाके वायरल हो सकता है।
तो दोस्तों कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि सीटीआर और जो इंप्रेशन है वो डिपेंड करता है कि आपकी वीडियो का टॉपिक क्या है। अगर आपकी वीडियो एक सर्चिंग कंटेंट है तो उसमें स्टार्टिंग में अगर सीटीआर कम हो रहा है, आपका इंप्रेशन कम जा रहा है, तो भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर वीडियो में आपने क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड किया है तो वो वीडियो बाद में वायरल हो सकती है। मैंने आपको एक वीडियो का एग्जांपल विद प्रूफ दिखाया। मेरे चैनल पे से बहुत सारी वीडियो है जिन पे स्टार्टिंग में बिल्कुल सीटीआर नहीं था, कोई रैंक नहीं कर रही थी, ना उन पे कोई इंप्रेशन ज्यादा जा रहे थे, लेकिन बाद में वो चली गई वायरल, क्योंकि वो एक सर्चिंग कंटेंट था और उस कंटेंट में मैंने किसी की प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश की थी। तो बस अगर आप भी ऐसा कंटेंट बनाते हैं तो आपको टेंशन नहीं लेनी, लगातार आपको अच्छी क्वालिटी के कंटेंट बनाते रहने। शायद मैंने आपको सारी चीजें यहाँ पे विद प्रूफ क्लियर कर दी है। वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।